आज की इस वीडियो में हम शिप करने वाले हैं 1500 प्रोडक्ट को। हमारे पास जो टाइम है वह है सिर्फ और सिर्फ 16 घंटे। अगर आपने हमारी ई कॉमर्स की लास्ट वीडियो को देखा होगा तो वहां पर हमने 500 पार्सल को शिप किया था। वीडियो की हम शुरुआत करेंगे बबल रोल से। अगर आप अपनी पैकेजिंग में बबल रोल का यूज़ करते हैं तो प्रोडक्ट के टूटने का खतरा कम होता है और आपको नुकसान भी कम होता है। यहाँ पर हमारा जो टास्क शुरू होता है वह होता है डैशबोर्ड को चेक करने से, प्रोडक्ट को चेक करना और फिर उसे मिलाना। अभी यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारे डैशबोर्ड पर ऑर्डर्स दिखाई दे रहे हैं वह है ग्यारह सौ सैंतालीस। हम एक बार इसे रिफ्रेश कर देते हैं क्योंकि पार्सल कम ज़्यादा होते रहते हैं। जैसा कि अभी यहाँ पर आप देखेंगे ग्यारह सौ तिरसठ करीबन पार्सल आपको शो हो रहे हैं। बहुत सारे पार्सल्स ऐसे होते हैं जो कि कैंसिल हो जाते हैं। अपकमिंग में जो पार्सल्स पड़े हुए हैं वह 46 पार्सल हैं, जिसमें अभी हमने amazon को इंक्लूड नहीं किया है। सबसे पहले पैकेजिंग को स्टार्ट करने के लिए हम लेबल्स को प्रिंट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे लेबल्स प्रिंट होना स्टार्ट हो चुके हैं और कुछ इस तरह से हमारे यहाँ लेबल्स प्रिंट हो रहे हैं। साथ ही साथ हम इन लेबल्स को कट करके भी रखते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे पर्टिकुलर प्रोडक्ट को हम एक एनवलप के अंदर रखते हैं तो उसमें हम एक मार्क करते हैं क्योंकि सारे प्रोडक्ट्स को हमने एक कोड नेम दिया हुआ है। इस काम को भी हमें ऑटोमेटिक करना है बट अभी यह मैनुअल है। तो पर्टिकुलर एनवलप पर एक मार्किंग की जाती है और जिस लोकेशन पर वह प्रोडक्ट रखा हुआ है वहां पर भी यही सेम मार्किंग होती है। तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे एक हज़ार के करीब लेबल प्रिंट हो चुके हैं। अब यहाँ पर जो काम स्टार्ट होता है इन लेबल्स को अरेंज करना, क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। सबसे पहले हम इन्हें कैटेगरी वाइज अलग-अलग करेंगे। तो यहाँ पर हम पर्टिकुलर लेबल पर एक कोड देते हैं ताकि समझने में हमें आसानी हो। तो सबसे पहले हमारे जो छोटे प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें पैक किया जाता है क्योंकि बड़े प्रोडक्ट्स को पैक करने में टाइम लगता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके से इन प्रोडक्ट की हम पॉली बैग में पैकेजिंग करते हैं। इसके अलावा कुछ प्रोडक्ट ऐसे भी होते हैं जो कि फेक ऑर्डर्स होते हैं। जैसे कि अगर आप चेक करेंगे कि सेम नेम से अगर मल्टी क्वांटिटी का ऑर्डर है तो आप उसे flipkart को ज़रूर इन्फॉर्म करें ताकि आपको क्लेम मिल सके। जैसे कि हमारे पास भी डेली कुछ फेक ऑर्डर्स आते हैं तो हम flipkart को उस चीज़ को इन्फॉर्म करते हैं, तो उस पर्टिकुलर ऑर्डर को या पर्टिकुलर ट्रैकिंग को flipkart बहुत बारीकी से चेक करता है। यहाँ पर आप देखेंगे हमारा पर्टिकुलर एक कैटेगरी का यह फुल बॉक्स रेडी हो चुका है, पैकेजिंग हमारी जारी है। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो थ्री प्लाई रोल में हमारी पैकेजिंग होती है, जो बड़े प्रोडक्ट्स हमको पैक करने होते हैं, वह पैकेजिंग स्टार्ट हो चुकी है। देखिए आप बॉक्स से ज़्यादा इस थ्री प्लाई रोल को यूज़ करें क्योंकि इसमें आप किसी भी शेप में बॉक्स को बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसानी से बॉक्स में यह कन्वर्ट हो जाता है और जो कॉस्ट होगी वह भी बहुत ही ज़्यादा कम होगी। अगर मैं यहाँ पर पर्टिकुलर इस प्रोडक्ट को पैक करने के लिए बॉक्स का यूज़ करता तो करीब दस रुपये का यह हमको बॉक्स पड़ता, बट यहाँ पर हमको यह डेढ़ से दो रुपये में यह पैकेजिंग पड़ती है और इसमें आप किसी भी शेप के प्रोडक्ट को रख सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो आप इस तरह से भी थ्री प्लाई को यूज़ कर सकते हैं।
अभी यहाँ पर आप देखेंगे तीन से चार बॉक्सेस में जो हमारे बड़े प्रोडक्ट्स हैं वह पैक हो चुके हैं। एंड अगेन अभी भी हमारी पैकेजिंग जारी है, करीब 1200 पार्सल अभी तक हमारे पैक हो चुके हैं। अब इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ एक ड्रॉबैक यह होता है कि हमको प्रोडक्ट्स को चेक भी करना होता है। जैसे कि पर्टिकुलर यह एक मोबाइल केबल है, तो अब इस केबल को पहले हमको चेक करना होता है, उसके बाद इस केबल को हम भेज सकते हैं। क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स में ज़्यादातर ऐसा होता है कि प्रोडक्ट में मॉइस्चर आ गया तो वह प्रोडक्ट काम नहीं करा, तो पहले हम उसे चेक करते हैं फिर उसके बाद हम उसे भेजते हैं। अभी यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से हमने इनको अरेंज करके रखा हुआ है बॉक्स के अंदर। ऑलमोस्ट हमारी पैकेजिंग कंप्लीट होने ही वाली है, बट ये सिर्फ अभी flipkart की है। इसके बाद हमारी जो पैकेजिंग होगी वह होगी amazon की। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से पहले हम प्रोडक्ट्स को चेक करते हैं। पर्टिकुलर इस पूरे बॉक्स को हमने अभी चेक किया है, इसके बाद यह बॉक्स जाएगा अब पैकेजिंग के लिए। इस रोल के बारे में भी मैंने आपको जानकारी दी है कि यह बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रोल होता है। अगर आपके कोई भी सेंसिटिव प्रोडक्ट हैं जो कि आसानी से टूट जाते हैं तो इस तरह के आप रोल में उन्हें शिप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे करीब डेढ़ सौ से ज़्यादा यह हमारे रोल वाले पार्सल हैं। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हुए हैं तो हमारी E-commerce की एक फुल प्लेलिस्ट है जहां पर हमने मैक्सिमम वीडियोस को कवर किया है, कुछ प्रोडक्ट्स को भी मैंने आपको सजेस्ट किया है। और अगर आपने E-commerce का अभी काम शुरुआत किया है तो हमारा एक full A to Z course है जहां पर मैंने सारी जानकारी दी है कि किस तरह से आपको पर्टिकुलर E-commerce के बिजनेस में आना है, कैसे आप शुरुआत करेंगे, किन कहां से आप प्रोडक्ट को परचेज करेंगे, सारी जानकारी आपको उस कोर्स में मिलेगी। और पर्टिकुलर कोर्स का जो प्राइस हमने रखा है वह सिर्फ और सिर्फ दो सौ उनचास रुपये है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार आप चेकआउट जरूर करें। एक बार और हम डैशबोर्ड को चेक करेंगे, क्योंकि क्या होता है कि हम एक्सप्रेस शिपिंग में हैं। एक्सप्रेस शिपिंग में होता है कि आपको तुरंत के तुरंत ऑर्डर आते जाते हैं और आपको तुरंत निकालना होता है, अदरवाइज जो पार्सल है वह ब्रीच होता है। मतलब बारह बजे से लेकर दो बजे के बीच में हम एक बार प्रिंट को और निकालते हैं ताकि कोई भी पार्सल ब्रीच ना हो। अगेन बचे हुए पार्सल्स की पैकेजिंग होती है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि कुछ प्रोडक्ट ऐसे भी होते हैं जिसे हम ऑलरेडी पैक करके रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक अपनी पुरानी क्लिप को ऐड किया है, आप देखेंगे कि यह जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स हैं इन्हें हमने पहले से ही पैक करके रखा हुआ है और डेली यह प्रोडक्ट पैक होते हैं, क्योंकि यह बहुत ही कॉमन प्रोडक्ट है और उन प्रोडक्ट्स पे डेली ऑर्डर्स आते हैं, तो हम इन्हें डेली पैक करके कुछ इस तरह से रखते हैं ताकि अगर कभी इमरजेंसी में हमें बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट शिप करना हो तो हम इन्हें यहाँ से यूज़ कर सकें। यहाँ पर मैं आपको एक पॉली और सजेस्ट करूंगा, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे इस बार से हमने ब्रांडेड पॉली को यूज़ किया है। इससे पहले तक हम नॉन ब्रांडेड पॉली को यूज़ करते थे, बट यहाँ पर सिर्फ एक ही कंडीशन है कि इस पर्टिकुलर पॉली को अगर आप लेना चाहते हैं तो मिनिमम आपकी जो क्वांटिटी होगी वह पाँच हज़ार होगी, तब आपको यह पॉली पड़ेगी करीब सत्तासी या पचासी पैसे में। क्योंकि flipkart ने अभी टर्म्स एंड कंडीशन में ऐड किया था कि अगर आपने flipkart के ऑफिशियल पॉलीबैग को यूज़ नहीं किया या फिर आपने flipkart के ऑफिशियल टेप को यूज़ नहीं किया तो हम फिर आपके क्लेम को रिजेक्ट करेंगे, मतलब हम आपको एसपीएफ क्लेम नहीं देंगे। इस कंडीशन में फिर हमने इस पॉली को परचेज़ किया था, बट रेट में हमें नॉर्मल पॉली के कंपेरिजन में सस्ती पड़ी है। पैकेजिंग हमारी फाइनली कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर आप देखेंगे flipkart के जो पिकअप पार्टनर हैं वो कुछ इस तरह से बैग में हमारे पार्सल्स को कलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आपको 12 से ज़्यादा बैग दिखाई देंगे। यह जो पर्टिकुलर बैग हैं ये हर स्टेट का एक बैग होता है, जैसे कि मध्य प्रदेश के लिए अलग बैग होगा, महाराष्ट्र के लिए अलग, और अलग-अलग स्टेट के लिए इस तरह के बैग रेडी होते हैं। यहाँ पर जो दो बड़े बैग दिखाई दे रहे हैं आपको, यह हमारा रिटर्न है जिसे हम किसी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पैकेजिंग अभी जारी है, जब तक हमारे पार्सल स्कैन होंगे, क्योंकि एक से डेढ़ घंटे का टाइम लगेगा अभी स्कैन होने में, तब तक हमारी ऑलमोस्ट पैकेजिंग रेडी होगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि स्कैनिंग चालू हो चुकी है और जैसे ही पर्टिकुलर प्रोडक्ट को स्कैन किया जाता है उसे स्टेट के हिसाब से बोरी में डाला जाता है। हालांकि यह काम flipkart के वेयर हाउस जाकर होता है, बट जब कभी भी ज़्यादा पार्सल्स होते हैं तो उन्हें यहीं पर बैग को पैक करना होता है। इसके अलावा इन पर्टिकुलर बैग को एक जिप से पैक किया जाता है जिसमें क्यूआर कोड होता है। अगर यह बैग यहाँ पर क्लोज होता है तो फिर यह डेस्टिनेशन पर जाकर ही ओपन होता है। तो यहाँ पर अभी हमारी स्कैनिंग जारी है और हमारे सारे पार्सल्स अभी स्कैन हो रहे हैं। इसके अलावा पीछे एक और पिकअप बॉय हैं जो कि हमारे पॉली बैग वाले पार्सल्स को स्कैन कर रहे हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि स्कैनिंग हमारी यहाँ पर भी जारी है। अब यहाँ पर हमारा जो टास्क है वह कंप्लीट होता है। इसके बाद की जो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वह flipkart की होती है। तो यहाँ पर flipkart की तरफ से एक वैन आती है, कुछ इस तरह से हमारे बैग को यहाँ से ले जाया जाता है। मतलब सेलर को मैं सजेस्ट करूँगा कि आप अपने प्रोडक्ट की पैकेजिंग अच्छे से करें, क्योंकि आप अपने शॉप या ऑफिस से प्रोडक्ट को सही से देते हैं, बट प्रोडक्ट को बहुत आगे तक जाना है, उसे किस तरीके से ले जाया जाता है। अब कुछ इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लोड किया जाता है। फिलहाल के लिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। एक बार जाकर आप हमारे कोर्स को भी जरूर चेकआउट करें। नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyberbaba.